बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुडे रहे ये वाट्सअप बॉलिवुट के साथ निकाल दिया था पर अब लगता है विकास गुपता वापस शो में आने वाले हैं उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पेज पे एक वीडियो शेयर किया है उस वीडियो में विकास गुपता ने बताया है कि वो कलर्स के ऑफिस में है अपने वीडियो में विकास गुपता कहते है हे गाइज मैं बहुत दिनों के बाद लाइफ जा रहा हो बहुत जल्दी ही आपको पता चल जाएगा मैं आप सब को थैंक्यू बोलना चाहता हूँ आपके प्यार और सपोर्ट के लिए बहुत सारी लोगों ने कलर वायकॉम को लेटर्स लिखे मेरे लिए इतने प्यार भर और मेरे लिए लिखा ट्वीट से लिके मेसेजिस सग सभी कुछ ने मुझे बहुत खुश कर दिया है मैं वही करूंगा जो मैं करने में सबसे बेस्ट हूँ अच्छे से गेम केलूंगा और आप लोगों को एंटर्टेन करूंगा मुझे इस बार ये शो जीतना बहुत ही ज पज़िदार होगा अगर आप नहीं जानते तो आपको बता दे वीकेंड का वार एपिसोर में सलमान खान ने अरशी खान को कहा कि जगड़े के बीच उन्हेंने विकास गुपता के माबाप को बीच मिला के सही नहीं किया अर्शी खान ने तब सल्मान खान को ये भी कहा कि उन्होंने ऐसा कुछ गलत नहीं कहा था पर सल्मान खान ने उनकी बात नहीं मानी वो अर्शी खान को कहते गए कि उनका जो बिहेवियर है वो सही नहीं था और अगर वो ऐसा भी येव करना चाहती है तो उन्हें किसी और शो में जाना चाहिए सलमान खाने ये भी कहा कि अगर वो विकास गुपता के जगे होते तो शायद वो भी विकास गुपता जैसे ही हरकत करते आप इन सब की बारे में क्या कहना चाहते हैं? आपको विकास गुपता के घर में वापस जाने के उपर क्या लगता है? क्या आप चाहते हैं कि विकास गुपता बिग बॉस 14 जीते या विनर को इस साल का ही कॉंटेस्टेंट हो? हमें अपनी राए नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही अपडेट्स के लि वाट्स अप बोलीवूड